नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका MCQ IQ में। हमने अपने चैनल का नाम बदल के MCQ IQ रख दिया है। कॉपीराइट इशू था, उसकी वजह से हमें चैनल का नाम बदलना पड़ा। तो आप नाम याद रखिए हमारे चैनल का MCQ IQ. Static GK की सीरीज रीस्टार्ट कर रहे हैं हम। इस बार पहले पार्ट से स्टार्ट करेंगे। डेली 10 क्वेश्चन आएंगे जो कि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे हर एग्जाम के लिए। कोई भी एग्जाम दीजिए आप, उसमें STATIC GK आता है। डीएफसी एग्जाम हुआ था अभी सीबीटी वन, उसमें STATIC GK के बहुत सारे क्वेश्चन आए थे। रेलवे का एग्जाम हो, डीएफसी एग्जाम हो, पुलिस का एग्जाम हो, स्टेट एग्जाम हो, Bank का एग्जाम हो, एसएससी का एग्जाम हो, हर एग्जाम में इंडिया का कोई भी एग्जाम देख लीजिए आप, STATIC GK से क्वेश्चन जरूर आते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। डेली 10 क्वेश्चन पढ़ाऊंगा मैं आपको। फर्स्ट क्वेश्चन है, कनका दुर्गा अम्मावरी मंदिर कहाँ स्थित है? Where is the Kanaka Durga Ammavari temple located? इसका करेक्ट आंसर है विजयवाड़ा। विजयवाड़ा कहाँ पर है? आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश में पड़ता है विजयवाड़ा। जैसा कि आपको पता है कि भगवान शिव जो हैं उनके 12 ज्योतिर्लिंग है पूरे इंडिया में। तो वो 12 ज्योतिर्लिंग से बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं। तो नॉर्थ इंडिया से स्टार्ट करते हैं हम। उत्तराखंड, उत्तराखंड में केदारनाथ है। फिर आते हैं काशी विश्वनाथ। काशी विश्वनाथ कहाँ पर है? यूपी में, ये यूपी स्टेट है। फिर बैद्यनाथ, बैद्यनाथ कहाँ है? झारखंड में। उसके बाद आते हैं मल्लिकार्जुन टेम्पल। फिर मल्लिकार्जुन कहाँ पर है? आंध्र प्रदेश में। रामनाथ स्वामी टेम्पल, जिसको हम रामेश्वरम टेम्पल बोलते हैं, वो है तमिलनाडु में। फिर आते हैं महाराष्ट्र में। महाराष्ट्र में 3 ज्योतिर्लिंग है भगवान शिव के, गिरिनेश्वर, त्र्यंबकेश्वर और भीमाशंकर। ये 3 ज्योतिर्लिंग महाराष्ट्र में पड़ते हैं। फिर गुजरात में, गुजरात में सोमनाथ मंदिर है और नागेश्वर टेम्पल, ये भी भगवान शिव के ज्योतिर्लिंग में आते हैं। फिर मध्य प्रदेश में 2 टेम्पल है, महा-, महाकालेश्वर जिसको महाकाल टेम्पल के नाम से जानते हैं, और ओमकालेश्वर। ये 2 टेम्पल कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में। तो ये 12 ज्योतिर्लिंग आप याद रखिए, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है Beirut. Beirut is the capital city of which of the following country? Beirut निम्नलिखित में से किस देश की राजधानी है? तो लेबनान, लेबनान की कैपिटल है बेरूत। हम टर्की की बात करते हैं। टर्की की कैपिटल क्या है? टर्की की कैपिटल अंकारा है। करेंसी की बात करते हैं टर-, टर्की की, तो टर्किश, टर्किश लीरा ये करेंसी है टर्की की। जो हमारा थर्ड ऑप्शन है वो है ईरान। ईरान की कैपिटल क्या है? ईरान की कैपिटल तेहरान। तेहरान ईरान की कैपिटल है। इसके प्रेसिडेंट भी एग्जाम में आते हैं कि जो ईरान है वहां के प्रेसिडेंट कौन है, तो आप याद रखिए इब्राहिम, इब्राहिम रईसी। इब्राहिम रईसी ईरान के प्रेसिडेंट है। वाइस प्रेसिडेंट पूछेगा तो मोहम्मद, मोहम्मद मुखबिर, मोहम्मद मुखबिर यहाँ के वाइस प्रेसिडेंट है। तो आपको इतना कुछ याद रखना है। फिर साइप्रस, साइप्रस की कैपिटल भी आ सकती है एग्जाम में, इसकी कैपिटल है निकोसिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है where is advance numerical research and analysis group Anurag located? उन्नत संख्या मातक अनुसंधान एवं विश्लेषण समूह अनुराग कहाँ स्थित है? तो जो अनुराग है ना वो स्थित कहाँ पर है? पहली बात तो हैदराबाद में, हैदराबाद में। और अनुराग जो अनुराग है वो लेबोरेटरी है किसकी? डीआरडीओ। डीआरडीओ की लेबोरेटरी है अनुराग। डीआरडीओ की बात करते हैं तो डीआरडीओ का फुल फॉर्म आ सकता है एग्जाम में, उसका फुल फॉर्म है defence research, defence research development organisation, defence research and development organisation DRDO का फुल फॉर्म है। डीआरडीओ बना कब था? डीआरडीओ बना था 1958 में। न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। तो एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि डायरेक्ट क्वेश्चन आता है, चेयरमैन पूछ सकता है एग्जाम में, तो चेयरमैन भी याद होना चाहिए। Sameer Sameer V Kamat, Sameer V Kamat DRDO chairman है। अब जो अनुराग है, अनुराग कब बना था? तो 2 मई 1988 में बना था अनुराग, तो ये भी याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोझिकोड अंतरराष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ स्थित है? Where is the Kozhikode international airport located? तो कोझिकोड एयरपोर्ट कहाँ पर है? केरल में है कोझिकोड एयरपोर्ट। वर्ल्ड के कुछ इंपॉर्टेंट एयरपोर्ट बताता हूँ मैं आपको जो एग्जाम में आ सकते हैं। कांसाई, नरेटा और, और हांडा, ये कहाँ पर है? जापान के एयरपोर्ट है। ओहे इंटरनेशनल एयरपोर्ट शिकागो यूएसए में पड़ता है ये एयरपोर्ट। गेटविक और हीथ्रो ये लंदन में है। चार्ल्स the गोल ये पेरिस में पड़ता है ये एयरपोर्ट। चांगी एयरपोर्ट सिंगापुर में है। Hamad international airport Doha Qatar में है। स्वर्णभूमि एयरपोर्ट ये बैंकॉक का एयरपोर्ट है, बैंकॉक थाईलैंड में है, तो उसका एयरपोर्ट स्वर्णभूमि एयरपोर्ट है। John F Kennedy international airport New York का एयरपोर्ट है। जो जॉन एफ केनेडी थे वो फॉर्मर प्रेसिडेंट थे यूएसए के, उनके नाम पे ये एयरपोर्ट है। तो ये वर्ल्ड के कुछ इंपॉर्टेंट एयरपोर्ट है, ये भी एग्जाम में आ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चौधरी बंसीलाल क्रिकेट स्टेडियम निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? Chaudhary Bansilal cricket stadium is located which of the following state? तो चौधरी बंसीलाल स्टेडियम कहाँ पर है? हरियाणा में। रिसेंटली कुछ स्टेडियम के नाम चेंज हुए हैं, तो वो देखते हैं। सरदार पटेल स्टेडियम, सरदार पटेल स्टेडियम जिसका नाम बदल के नरेंद्र मोदी क्रिकेट स्टेडियम रख दिया है। फिरोज शाह कोटला स्टेडियम कहाँ पर है? दिल्ली में। अरुण जेटली स्टेडियम रख दिया इसका नाम। जो राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड था ना, उसका नाम भी बदल दिया है, उसका नाम रख दिया है Dhyanchand Khel Ratna award. Mohali international hockey stadium, Mohali international hockey stadium का नाम बदल के Balbir Singh senior international hockey stadium रख दिया है। फिर एकाना क्रिकेट स्टेडियम जो कि लखनऊ में, उसका नाम बदल के अटल बिहारी वाजपेयी स्टेडियम रख दिया है। जो वर्ल्ड लार्जेस्ट क्रिकेट स्टेडियम है हमारा, जिसको हम मोटेरा स्टेडियम बोलते हैं, अहमदाबाद गुजरात में, उसका नाम बदल के नरेंद्र मोदी स्टेडियम रख दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is the chairman of airport authority of India? भारतीय विमानपत्तन अधिकरण के अध्यक्ष कौन है? तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एयरपोर्ट अथॉरिटी से क्वेश्चन आता है एग्जाम में। इसका चेयरमैन कौन है? तो संजीव कुमार, याद रखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जो हमारा एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया है वो बना कब था? 1 अप्रैल उन्नीस सौ पंचानवे में, 1995 में बना था। इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। संजीव कुमार इसके चेयरमैन है। अगर एक्स ऑफिसर चेयरमैन पूछेगा तो विक्रम देव दत्त, ये भी याद रख लीजिए। ये कौन सी मिनिस्ट्री के अधीन आता है? तो मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन, जिसके मिनिस्टर कौन है? ज्योति आदित्य सिंधिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो ग्रेट हिमालय नेशनल पार्क है ना, वो कौन से स्टेट में आता है? तो great Himalaya national park Himachal state में आता है, याद रखिए। कुछ इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क बताता हूँ आपको हिमाचल प्रदेश के, जो एग्जाम में आते हैं। जैसे पिनवेले बहुत आता है, पिनवेले कहाँ पर है? हिमाचल प्रदेश में। Indar Kila national park, Simbalbara national park Himachal Pradesh में। ग्रेट हिमालय नेशनल पार्क, जो ग्रेट हिमालय नेशनल पार्क है ना, वहां पर स्नो लेपर्ड मिलता है आपको, तो याद रखना स्नो लेपर्ड आपको देखना है तो ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क जाइए हिमाचल में। खीरगंगा नेशनल पार्क ये भी हिमाचल में पड़ता है। तो कुछ इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क है जो हिमाचल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, when is the world population day to be observe every year? प्रत्येक वर्ष विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? तो पॉपुलेशन, जब वर्ल्ड पॉपुलेशन की बात करेगा तो 11 जुलाई को मनाते हैं हम। 11 जुलाई को हर साल हम वर्ल्ड पॉपुलेशन डे मनाते हैं। इस साल की थीम की पूछ बात करते हैं तो 2023 में थीम थी unleashing the power of gender equality. Theme भी आती है एग्जाम में। इंपॉर्टेंट डे देखते हैं हम जुलाई मंथ के, जो फर्स्ट सैटरडे होता है जुलाई का, जुलाई मंथ का फर्स्ट सैटरडे को हम मनाते हैं international day of cooperative, United Nation बनाता है इस डे को। 11 जुलाई को वर्ल्ड पॉपुलेशन यूएनडीपी बनाता है। 12 जुलाई को वर्ल्ड मलाला डे बनाते हैं हम। बर्थडे होता है मलाला यूसुफज़ई का, नोबेल प्राइज मिला था 2014 में और ये यंगेस्ट विनर है जिसने नोबेल प्राइज जीता है, तो याद रखिए। नेल्सन मंडेला इंटरनेशनल डे 18 जुलाई को मनाते हैं। वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे WHO बनाता है अट्ठारह अट्ठाईस जुलाई को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डिफेंस मिनिस्टर कौन है इंडिया के? तो डिफेंस मिनिस्टर अभी हैं राजनाथ सिंह जी। अमित शाह हमारे होम मिनिस्टर हैं। निर्मला सीतारमण फाइनेंस मिनिस्टर है हमारी और फर्स्ट फाइनेंस मिनिस्टर है जो वुमेन है। Nitin Gadkari road and transport minister है हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, where is the headquarter of Asian Development Bank situated? तो जो आसियान डेवलपमेंट Bank है उसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? Manila, Manila Philippines, Manila Philippines में है आसियान डेवलपमेंट Bank का। एडीबी की बात करते हैं, एडीबी बना था 19 दिसंबर 1966 में। इंपॉर्टेंट डेट है, याद रखिए, डेट आ जाती है एग्जाम में। 1966 में बना था ADB bank. Headquarter Manila Philippines में है। और अगर प्रेसिडेंट की बात करते हैं, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मसासुगु आसाकावा इसके प्रेसिडेंट है और जो मसासुगु आसाकावा है ना वो जापान से हैं। ये हमारा फर्स्ट पार्ट था स्टैटिक जीके। ये डेली 10 क्वेश्चन पढ़ाऊंगा मैं आपको। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएं वीडियो कैसा लगा। Thanks for watching MCQ IQ। और अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप हमारा TELEGRAM CHANNEL भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी।